तो मन के द्वारा हमें अधियात्मिक विश्यों का स्मारण करना चाहिए और बहुतिक विश्यों करना ही अगर हम बहुतिक विश्यों का स्मारण करेंगे तो अस्ते अस्ते भाब भी बढ़ेगा ऐसे कारियों में जूड़ने के लिए हमें पखंडी भी नहीं बना चाहिए ए इसके घर के सामने एक ब्राह्मेन का घर था तो वह वह सारा दिन बढ़ाने में रहती थी रा की रा देख रहती थी और मन में वह सोचते रहती थी अगर मेरा जनम ब्राह्मेन खांदा ने हो आगले जनम में तो मैं भी उस ब्राह्मेन जैसे सारा दिन सास्ता पड़ूगी यह पाप का धन्दा नहीं करना पड़ेगा और ब्राह्मेन सामने तो ग्रंट सका हुआ था और मन में सोच रहा था हाँ अभी राख गया है अंदर वह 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 व तो यामजूत आए, ब्राह्मन को ले ले, ब्राह्मन ने कहा, आप गल्द पते पर आ गए हो, आपको तो वैश्य के पर जान रहा चाहिए, तो यामजूत ने कहा, वैश्य पाप के धन्ने में जुड़ी थी, और मन में सोच रही थी, कब ब्राह्मन बनूगी, आप दिखावा कर रहे थे ब्राह्मन का, वो दिन रात सोचते थे, वैश्य के भोग विलास के जीवत में कितना आना है, तो आप चलो सजाब हो गए दिखे ले, तो ब्राह्मन गीना में कहा गया है, हमें प्रिटेंडर नहीं बनना चाहिए, प्रिटेंडर मतलब भार से ब्रा प्रिटेंडर के विचारों में जुड़े रहे हैं, ऐसे जुड़े रहा होगे, बक्तिया भी कमजूर हो जाएगे, फिर आप यह सोच होगे, ने, यह मेरे बस के लिए नहीं है, मेरे बहुत कटे नहीं है, अगर आप शुरू सही नहीं करो, जैसे कल विचारा आए, तुरं तुरं तुने एकदम भार पेक दो, और भग्माद की तब में क्या कहते हैं, जमान भटकेगा, मान से उसे वापस भीच कर ले आओ, बच्चा भागता है, तो माता क्या करती है, भाग कर उसे वापस ले आती है, तो मान जब गल सान में भटक रहा है, उसे वापस ले आओ, और बहुत तिक भीचे की वजए है, लिहाद उन भीचे हो बिठावा है।